खा लेंगे।
जो देश की स्थिति है सीएए को लेकर के और जिस तरीके से विरोध प्रदर्शन देखा जा रहा है, शाहीन बाग के तर्ज पे अब बेगूसराय में भी बहुत जगह लोग सड़कों पे आ रहे हैं। आप इनको, आप यहाँ के जिला अध्यक्ष हैं और आपकी सरकार है, सांसद यहाँ के हैं, आप उन्हें जनता मानते हैं या कुछ और?
जो लोग यहाँ आंदोलनकारी हैं वो वास्तव में पैसे लेकर आए हुए हैं। उनको किसी ने पैसा देकर सड़क पर बुलाता है, तो जब किसी को पैसा देकर कोई बुलाता है तो आज वो बुलाएंगे तो वो जाएंगे, कल कोई बुलाएंगे तो कोई जाएंगे। वास्तव में उनको अपनी समझ नहीं है कि हमको सड़क पर किस लिए बुलाया गया। अगर उनसे पूछा जाता है तो कहते हैं वो लोग टमाटर का भाव बढ़ गया, प्याज का भाव बढ़ गया, मजदूरी नहीं मिलती है, रोज़गार नहीं मिलता है, इसलिए हम आए हैं। वास्तव में उनको पता नहीं है कि हमको सड़क पर क्यों बुलाया गया है, क्योंकि पैसे देकर बुलाने पर समझ तो उनकी होती नहीं है। तो ये लोग वास्तव में बेगूसराय जनता नहीं है, कहीं से बाहर जनता को बुलाकर पैसा देकर सड़क पर लाते हैं, फिर समय ख़त्म होता है वो चले जाते हैं। उनको सी ए से कोई मतलब नहीं है। वास्तव में कोई सी ए जान जाएंगे तो उनको लगेगा कि इसकी वास्तविकता क्या है।
ठीक है सर, मैं आपकी इस बात से सहमत हूँ। कुछ वीडियो भी हमने भी देखा है, पैसे की लेन देन हो रही है, बिरयानी वगैरह की भी कहानी हमने भी देखा है, टीवी पे आपने भी देखा होगा। कहीं ना कहीं बेरोजगारी है।
बेरोजगारी नहीं है, लेकिन है क्या, किसी को मजदूरी पाँच सौ रुपया मिलता है, अगर हज़ार रुपया उसको कोई देता है प्राइवेट में तो पाँच सौ रुपया छोड़ कर उस दिन हज़ार रुपया जाकर कमा लेता है।
हम्म हम्म आपके जैसे सामाजिक नेतृत्व का झंडा उठाने वाले लोग वहां जाकर के वोट की राजनीति करते हैं, समाज को तोड़ने की राजनीति करते हैं। आप उनके ऊपर उंगली नहीं उठा रहे हैं। वहां पे जो बैठने वाले जो नागरिक हैं उनके विषय में आप कह रहे हैं कि वो पैसे ले रहे हैं। आप उनके विषय में क्यों नहीं एक बार बोलते जो लोग समाज को तोड़ने के लिए वहां मंच पे खड़े होकर भाषण दे रहे हैं?
नहीं नहीं, उनके लिए भी बोलते हैं।
जी
बा, बात यह है कि जो जनता है, सीधे साधे जनता है, उनको तो बरगलाया जाता है कि सी ए ए तुम्हारे खिलाफ में है, तो समझते नहीं हैं, तो उनको केवल पैसा दिया पड़ता है।
जी
तो जो भोले भाली जनता है तो उसको तो लोग सिखाते हैं उल्टा पुल्टा, वो आते हैं। जो सिखाते हैं गलती तो उन्हीं की है, हम लोग उन्हीं को बोलते हैं। जो जनता भोली भाली जनता है उसको उसके बारे में मतलब कोई टीका टिप्पणी है नहीं, वो तो भोली भाली है। जो सिखाते हैं हम उनके बारे में बोलते हैं, वो दलाली करते हैं, उनको कोई पैसा देता है, वो पैसा को बांट कर ठेका का काम करते हैं। एक लाख रुपया कहीं से लिए, पच्चीस हज़ार किसी को देकर पचहत्तर हज़ार अपने जेब में रखते हैं, एक योजना करते हैं, तो वो अपना जेब भरते हैं, अपनी रोटी के लिए चिंता करते हैं।
ऐसे जनता का भ्रम दूर कौन करेगा?
ऐसी जनता को भ्रम दूर करने के लिए हम घर घर जाते हैं, घर घर बताते हैं, लोगों को पर्चा देते हैं, समझाते हैं। अब जनता समझ रही है कि सी ए क्या है। पहले जनता पहले भी समझते थे, और ख़ास करके जनता को मालूम हो गया सी ए क्या है। जो नेता है जो देश को तोड़ने का काम करता है उसको भी जानकारी है, लेकिन घाव कहीं है, पोह कहीं है, दर्द कहीं है, तो सबको मालूम है, सबको पता है कि सीएए क्या है। लेकिन लगता है सीएए की अगर चर्चा हम लोग करें तो उसको अंदाज आता है कि सीएए ठीक है, लेकिन रोहिंग्या मुसलमान को यहाँ रखा जाए और देश को टुकड़ा करने वाले, देश को हित में नहीं सोचने वाले का संगठन हो, इसलिए काम करता है वो।
एक्चुअली वो समानता के अधिकार की बात करते हैं,
समानता किस में होता है? आ, आदमी के साथ जानवर में समानता फिजिकल रूप में नहीं हो सकता है।
वही चीज़ तो वो भी जानना चाह रहे हैं। हम्म।
समानता कैसे होगा? एक भारत को तोड़ता है, भारत को जोड़ता है, समानता कैसे होगी इसमें?
नहीं, समान समानता की अधिकार की जो चर्चाएं आज वही लोग कर रहे हैं जो लोग जनसंख्या नियंत्रण के मामले को लेकर के हिंदुओं को पकड़ पकड़ के नसबंदी कर दिए और एक समुदाय को खुलम खुल्ला छूट दिया गया कि ये आपके धर्म की बात है, और वही लोग आज भी मंचासीन हैं जो हिंदुओं का नसबंदी कराया करते थे। क्या कहना चाहेंगे?
सही कहना है कि जो आदमी देश को तोड़ते हैं और शुरू से तोड़ रहे हैं, कभी नसबंदी कराकर तोड़े, एक तरफ एक, एक तरफ छूट दिए, हाँ, हिंदुत्व सड़क पर उस समय भी नहीं आया, नहीं आया।
तब तब तो हिंदुत्व सड़क पे नहीं आई थी ना? नहीं आई, आज भी।
आज भी हिंदुत्व को सड़क पर लगभग नहीं आ रहा है, लेकिन वो आदमी उस समय भी तोड़े, इस समय भी तोड़ रहे हैं।
हम्म हम्म
जिनको तोड़ने का काम है वो तोड़ने के तरफ ही सोचते हैं, जिनको जोड़ने का काम है वो जोड़ने की तरफ सोचते हैं।
आप एक जिला अध्यक्ष हैं बेगूसराय में, आपके कैसे कार्यक्रम, किस तरीके से कार्यक्रम चलाए जा रहे हैं लोगों में जो भ्रम की स्थिति है उसको दूर करने के लिए?
बेगूसराय में संगठन की तरफ से जो काम चल रहा है ठीक ढंग से चल रहा है।
हम्म
वो गांव गांव पंचायत और मंडल, प्रखंड और जिला के सब कुछ सोचते हुए, जाति बिरादरी को सोचते हुए, क्षेत्र को सोचते हुए, सबको सोच कर कमेटी का गठन हो रहा है।
नहीं, क्या ठीक ढंग से चल रहा है, मतलब क्या? हम्म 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 जी। भ्रम कहाँ है? भ्रम जहाँ है वहाँ भेज रहे हैं।
जहाँ भ्रम है ना वहाँ भ्रम ही रहेगा। बात है कि चश्मा जो जिस प्रकार के पहनेगा उसी प्रकार दिखाई पड़ेगा। चश्मा अगर हरा होगा तो संसार हरा दिखाई पड़ेगा, चश्मा काला होगा तो संसार दिखाई पड़ेगा काला। चश्मा पहनने की बात है, जो चश्मा सही नहीं पहनेंगे उनको दिखाई पड़ेगा उल्टा पुल्टा। इसलिए भ्रम का चश्मा कोई पहनेंगे तो भ्रम दिखाई पड़ेगा, लेकिन काम सही चल रहा है, ठीक चल रहा है।